कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं अलो नमस्कार जैंद हम लोग को सिका पढ़ रहें बोशी का सेल पूरी को चेपटर को एक ही बार में पढ़ेंगे एक वीडियो में अब हर एक वीडियो में एक चेप्टर खतम करेंगे और दस 15 वीडियो में ख मतलब इंप कइण क्यूट सेल के और स्य कहीं सिट कीड़िटी सब्से च्छोटी ऐसी काई क है जो गरति क्रेया करने का मतलब करते हैं जो हम सबनाती है तो इसलिए को क्रयात्मा की काई भी स्तंदराशनात्मा की काई में खोसी का बहुत सारे सारी मिलकर को टो टम बनाते हैं टेर और उत्तक मिलकर अंग बनाते हैं जैसे उंगली एक अंग है पाय रंक है कान ना कुछ सबक необходимо है और अंग कई सारे अंग मिलके अंग तंत्र बनाते एक सिस्टम सिस्टम बनाते हैं बहुत सारे सिस्टम के अधार पर ही हम लोग पूरी चर fuko और पूरा सिस्टम में कर बड़ी फट्रृत कर निर्माड राव सबसे पहले मृत कोशिका की कि खोजुशुआ की factor नहीं करी थी शll बादव सजीव की दोनों की लिवन हांक ने करी थी पादव सजीव की प्याज में करी थी और सजीव की दाट में करी थी वसी का सिध्यांथ चल्डन अर्षवान ने दिया था मिलकर बने कोई सजीव हो उसका पूरा सरीर मिलकर बना होता है कोशिका उसकी उत्पाद पर मतलब प्रोड़क्ट एक निष्चित प्रकार करने के लिए वादित हो जाती है उसी को उत्पाद कहते हैं उसके उत्पाद और उस्पाद को हम यहां उत्तक भी कह सकते हैं एक ही बात है मिलकर सजीव की सबसे छोटी आपके अब हम समझाया इसको पुशिका सीधान्त इतर जाए है लेकिन इसकोशिका सीधान सीधान्त के अपवाद क्या है सब्सक्राइभ सब्सक्रा बना और जो है प्रोटीन से बना होता है और इस आरोन के अंदर नुक्लिक पदार्थ होता है या तो DNA होता है या तो RNA होता है दोनों नहीं होता है दोनों में से कोई एक होता है या तो DNA या तो RNA इसलिए वायरस विद्धो प्रकार के होता है लेकिन इसी अधार वायरस विद्धो प्रकार के हो जाते हैं एक ऐसे वायरस जिसमें DNA पाया जाता है तो होता है लेकिन या तो तो यह लेख होता है कि इनके चार और प्रोटीन का औरन बनता है जिसे काते हैं इस पर बना अ red समान रहता है और जब किसी सजीव कोषिका के संपरक्ख में आता में आता है धोस भी सजीव में जाता यह कैसे क्योंकि इसके पास तो किस होता नहीं है तो अगर उसके पास डियन्य है तो आरेन्य की जोर्थ पड़ेगी आरेन्य कहां से लेगा जब किसी को संपर्क में आएगा तो उससे ले लेगा अगर उसके तो इसके पास सिर्फ आरेन्य नहीं है तो किसी को संपर्क में से लेगा यो ने ले लगा तो भुद सजी हो जाएगा नेस्ट प्रियान लाय राइड वाय राइड यह भी जोसी के होटा है बले करता है और पादपों में रोगत प्रोटीन अनुपस्थित होता है यह भी वाइराइड भी इसमें भी एक कैपसीट प्रोटीन का नहीं बना होता है वाइरस वाला कैपसीट प्रोटीन का नहीं बना इसमें भी या तो DNA होता है या तो RNA होता है वहीं काम सिर्फ जो वाइरस है वैसे ही वाइराइड है बस इसमे यान होता है यान कर यह इसमें प्रोटीन निर्मित होता चाहर इसमें मुकल से बना होता है लेकिन जितने नहीं होता है जंतेंग में सम्भन्दी ऊर्फिक संबंधियानक। के मेंस प्रीहें होती है न 12 क מצव सभी साजियो मगा शरीर कोशीका से मिलकर बना होता है और कोशीका है तो इसमेंघर भी וכ भी होता है लेकिन अपय किस्वें नहीं होता है क्या चैनल रखत कड़ीका है जो कंड़ा क्या झालते हैं केंड़ाइक यौह है कि कोशीщग्र का मस्तिक्स होता है तो जिसके पास मस्तिक्स ही नहीं होगा तो गुस्से में लाल पिला हो जाएगा तो इसी लाल रख खड़िकावा में मस्तिक्स नहीं होता याने की केंद्रक नहीं होता है स्यवर कि रुडाल्व विर्चो रुडाल्व विर्चो के मिसार प्रतेक नई कुछा का पती। अपने पुरवर्वर्थिक क्वष्यका से होती है। क्वसिका में सोता प्रेजणन होता है। कि स्वता प्रज्वन होता है फिर्सों इसमें इसे होता है यह कंड़न मुख्रण वरा इसमें प्रज्वन अभी आएगा आएगा दुखंडन होगता है कोशिका से थोड़ा से भाग तूटक रालग हुआ और यक नई सबन गया क्या होटा है जिस proposed प्रकार से पौधों में एक नई कली उत्पन होती है और प्रकार глаза करें कौशिका को दिसता है और एक की यूचरोटिक सोदी है रोक्रिज तिक्स मतला पहले मतलब का विचा नहीं है पुरोखारेटिस इसमें के नहीं हुआ है यूचरी इसमें के तरक विकास नहीं इसके रचिया रखाष रगनuter गलाएं स्पाष स्येंग सीन तरका चैंतर के साथ काल यानिकी Vs cantaja Chessna केस देख रहे हैं यहाँ यह पे यहbellum 20 लुन थैसमें माइट्रो कांड्रिया पेसी काम स्रहगा जोगी इसमें रूम कि इंटलाज्मी ग्रेटीकुल्म बड़ी सब कुछ शेमें Kingdom में आपको देख रहा है प्रोकरियोटिक्स असीम केंद्र की और यूकरियोटिक्स असीम केंद्र की प्रोकरियोटिक्स अब एक्सित केंद्रक में नगने इन्ने होता है अभी प्रोकरियोटिक्स का मतलब बतान प्रो मतलब पहले यानि केंद्रक के विकास से पहले इसमें प्रकेंद्रक के विकास नह नंगे घुमता है और उसको समझ लीजिए वहस्क ब्यक्ति हम लोगों जैसे बच्चे यानिक जो बड़ी बच्चे होते हैं अब इक्सित कंद्रक में यानिकी प्रोकरियोटिक्स अब इसके तक हमें नगने डिनने होता है नगने डिनने होता है जबकि इन में आवरित डिनने बड़े बच्ची कपड़े पहंदे हैं तो यहां पर आवरित डिनने होता है इसमें ब्रितकार बिक सब्सक्राइब गए कोaráगए को इननेद्रक अलग अलग वादित नहीं होते अलग वी कैसे होंगे जब कनत्रक बना ही नहीं नहीं है इसमें तो कियंदरक अलग से प्राक केंद्रक की है यानि कि यह केंद्रक के विकास से पहले की स्थिति है तो जब केंद्रक बना ही नहीं है तो अलग कैसे विवधित होगा नहीं होता है इसमें केंद्रक बन गया है तो केंद्रक अलग से विवधित होता है यानि कोशी का द्रब्य और केंद्रक अलग-अल क्योंकि इसमें प्रोकरियोट में होता है सोशन का मैट्रोकांडिया में होता है कि कोशिका का फेपड़ा माइट्रोकांडिया को हते हैं मitrokandria लेकिन हम लेकlaim मिलते ही तो फिर प्लाज्मा जुली में बाहरी पुर्त में और यहाँ परוש माईट्रौकांड्र में होता है प्रोकेरवस में क्या होता है कैंद्रिकानु प vost होती है केंध्रक क्या चीज होती था ह Sagiliya ें तो चreciよろしく होती है तो चम केंद्रक के अंदर एक छोटी का रिधा ही जब नहीं होता है तो किंद्रिक कहां से ऑगी और इसमें जली तक dzi cap होती है सबुस्श में वोति है यह चोटे बच्चे कम पैसा रखते हैं और बड़े बच्चे ज्यादा पैसा रखते हैं यानिकि प्रोकरियोट्स में राइबोसम्स तो होता है जो 70 प्रकार का होता है राइबोसम्स प्रकार का होता है तो राइबोसम्स प्रकार का होता है प्रोकरियोट्स में राइबोसम्स नहीं कर पाएंगे लेकिन वहाएं अगर मिलए तो लेंग जनन कर दें तुरहंत तो कोशिका विभाजन तो नहीं होता है है क्योंकि लंग जने इसमें होता ही नहीं है चोटे बच्चे हैं और विवाजन तब कैसे होगा नए कोश्का तब कैसे बनेगी तो भी खंडन अथा मुखलान द्वारा बनेगी विखंडन क्या होता है वो सिकाइब थोड़ा बाग तूट का रालग हो जाएगा नए कोश्का ब समसुत्री उंधाला द्वारा dripping मतलब जिसमें गुछ्षुत्र की ऋ्यांतों में कर दो कोशिका अभी नहीं होता है इसलिये तो कोशिक파 नहीं होता है यह म्लब होता है कि कोशिकाए का चार कोशिका Create लेकिन गुशुत्रों कि संट्धी रह जाती अभी आएं डोनों में एक इसलिए तो कोषिका विभाजन नहीं होता है तो यह वाला काहँ होता है जया जोड़ी में गुर्षूत्र होते हैं आगे आएगा भी तो प्रोकर योट्स में केवल एक ही गुढ शुत्र होता है और ये रिख्तिका प्रोकर योट्स में रिक्तिका नहीं पाये जाती है प्रकार से पर्स समझ लीजी पर्स में पैसे समाल करते हैं ताकि भूख लगेगी तो कुछ खा लेंगे बाहर से इसलिए पैसे संमाल करक्ते हैं थो छोटे बच्चे पर स्ख्ते नहीं और बड़े बच्चे पर्स रखते हैं इसलिए में रिक्तिका नहीं होती है वह के अंदर अईसा खाली अस्थान होता है जहां पर भोजन संग रहित किया जाता है अब आएसा तो है हमेशा निर्माण करें दिन बर्दों कर सकते हैं वहां करेंगे होती है तो भोजण हमेशा नहीं हो सकता है लेकिन कि एक हर मिनिट में पड़ेगी तो जे लेख यह नियाती है क्के लिए रहेती है तो यह nurse me who चोर्कोरिया इसलिए होते छोटे जीव सक्रियां कि साथ होते निर्स आप छिसलिएWhoa recycling इसमें नहीं पएंग नहीं पाए जाते हैं Dani नहीं पाहिजाते हैं कि खनानफं पाहिजाते हैं अभक yelling नहीं पाए कि और इसमें सब कुछ मिलता है कर सकता है तो पादप के अंदर इसको रख सकते हैं तो इसको बैक्टरिया पादप दोनों के अंतर कर रखा जाता है तो बैक्टरिया पादप के अंदर रखना है तो बैक्टरिया के अंदर क्यों रखेंगे क्योंकि एक कोसिकी होता है और एक कोसिकी में भी प्रोकरियोट्स ह होता है हिकरियोट्स नहीं होता है यानि कोसिका फुसका का इसमें विकास नहीं भुए हुआ हुँ कि अथि कि उधारण क्या देंगे कवकं ए कष प्रोटिष्टा जन्त और पादप यह विसेते प्र कर दोकौो औहीं पड़े हैं और क्सीका दोनों में अंत्रा भी देखें और इतरी को सिका जो को सिका होती है उन्हें पूना दो भागते हैं एक जंत व्युश्यका अभद फ्राज़ को सिका प्लांट सेल में स Barn Lane size जिनसे पॉद्हों का भी कास होता है अ कि मैं के इस कोछिका जन्तुकोषिका और पादकोषिका क लगभग хорошо सिका डीया होती है न्लना के इसफिक वह होती है जन्तुक्षिका में तोकुषिका में एक दी यूच ज tried पादप कोशिका में केंद्रक केंद्रक किनारे पर होता है बीच में नहीं होता है जब जन्तु कोशिका में केंद्रक बीच में हो गया तो रिक्तिका के लिए जगह नहीं बचा बीच में तो रिक्तिका साइड में होती है और छोटी होती है यह सब रिक्तिका साइड में छोट स्लाइड में और पादपकोशिका जन्तुकोशिका पादपकोशिका कोशिका भीत्ति अभी इस स्लाइड में अभी अभी देखेंगे तो देखेंगे कोशिका भीत्ति कठोर होती है और कोशिका जिली लचिली होती है तो कोशिका भीत्ति जो कठोर होती है तो वो पौधों में पाई जाती है और जन्तु में नहीं पाई जाती है क्योंकि पवधें बहुत कठोर होते हैं इतने कठोर होते हैं कि लाड़े से काटना पड़ता है और जन्तु बंद्रक नूकलियस में होता है क्योंकि यू का यू को सिका और यू को रहता है और यू क्योसिक रहत है इन्दर Sum g दो में नहीं करते हैं प्रकास ईंसलेशन नहीं करते हैं प्रकास लेशन नहीं कर만 और पौधे प्रकास संस्लेशन करते हैं क्योंकि पौधे में हरित लोग मिलता है राइबोस्वम जहां भी आप साइंस में राइबो राइबोस्वम देखें तो उसका अर्थ प्रोटीन से होता है उसका अर्थ होता है प्रोटीन तो राइबोस्वम का क्या अर्थ है प्रोटी हो सब्सक्राइब लोगों सभी है वी रिक्तिकाएं क्या होती है अ कि आपर भोजन का संगरान होता है कि हम लोई खाले सकते हैं तो आप अधा रात में तो नहीं बना है उनकी कोशिका भी छोटी होती है तो रिक्तिका भी छोटे अकार की होती है रिक्तिका भी छोटे अकार की होती है जन्त कोशिका में पादप बड़े होते हैं विसाल होते हैं तो पौधो की कोशिका बड़ी होती है और जब पौधो कोशिका बड़ी होती है तो इसमें रिक्तिका बड़ी सी होती ही पादव कोशिका में तो बड़ी कोशी होती है तो कम संख्या में होती है तो रिक्तिकाएं जनतु कोशिका में छोटी होती इसलिए अधिक संख्या में होती है और रिक्तिकाएं पादव कोशिका में बड़ी होती है इसलिए कम संख्या में होती है लाइसोसोम लाइसोसोम तो पढ़ें लाइसोसोम लास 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 का मतलब डेड़ बड़ी यह क्या करता है लाइसोसम क्या करता है एड़ बड़ी कलास को पचा देता है य्यानि कि जो भी कोशिकाओं की मृत्टी होती है उन्हें मिर्थी कोशिकाओं को यह पचा देता है लाय्सोसम क्यों पचाता है टो इसके पास हईडिरक एंजाइम होता है जैसे बोलता है हईडोलेट केंजाईम ह enorm हरे ये इन्हें गला देता है मृतittle तो इसका कारी यहीं है इसीन लिए तो लाइसुर्ण को आतमगाती थैली डैल आगे पढ़ेंगे मुश्रा , और न्यॉसर्म क्या हो सकता कि अधाव अधोगी यार दोनों में इसका मतलब परस्तित होता है गुण स्そうだ गुण शूत पर जीन पाया जाते हैं और जीन क्या होता है अनुवन सकता की है यानि की माता प्लता गुण बच्छों में कून ले जाता है जीन ले जाता है तो आगे पढ़ें कि गुण्सुत्र के बारे में तो आता्या टो गुण फटीद होता है और जंतु कोशिका चोटी होती तेश्वें छोटे एकार गुणसुत्र होते हैं पाधप में भी उपस्थित होती है पौधे भी अगर आम का भी वोएगे लुछ वी पैदा होगा नहीं और आम ही पैदा होगा क्यों की मातब विधा का मुड़ शोंतान ने आ गया जीन लेका चले आए उपस्थित इस में वहते हैं अंत्रप्रदि विजाली का यार के जिस प्रकार से हमारा शरीर किस प्रकार का होगा कुछिए कौन करता है कमकाल जैसे कंकाल बोलते हैं और अंतर प्रद्रवि जाली अंतर प्रद्र फ्रकार के दोनों प्रद्र प्रकार के प्सक्राइब आए मुझा मेज़गे प्राकार होता है जनतुप्राकार में भी ब्रज़र्ण बनुक्राइद परकार की पाधव कोशिखा में भी होती है जंतुकसिका में पॉस्प्रान स्थ champions MM संठ्खा में होती है और यह कम संठ्खेन होगी यह जो पीजiran संचार का बोजन संचार पाले ग्लाइकोजन बदलता इसी को पाचन बोलते हैं प्रोटीन पहले पूलता है फिर अमिन असेड असेड बदलता ऑघे पढ़ें का संचय का मतलब जनतूह में होता है एंग्लाइकोजन की रूप में होता है। होता है लोको लोगो तो हम लोग उ socialist होता है उर्च कर जाये तोcr numerous क्यों की जणू में कीड़े मोकड़े हो सकते हैं इसलिए पौध sports की रुप में होती हैं लाइकोजन का संचे होता है अब गलाइकोजन का संचे होता कहां है भोजन है गलाइकोजन और पौधों का संचे होगा लेकिन आधिक कहां होता है तो जनतों में सरवाधिक होता है यक्रित में लिवर में होता है और पौधों में सरवाधिक होता है जड़ों में अब को सिकाएं ने हो सकते हैं कीड़े मुकुले को थे के सरवाधिक होता पूरे सरीर में है लेकिन सरसवादिक जटेश प्रकास करता है यह मदद करता है लेकिन मुखहकाष का फेलला चील निर्माण करना है यह देखिए यह अता है यह घणोली होती है यह चोटी-चोटी यह इसीलि आ होती है नहीं की सहाइता जाते हैं क्योंकि इन के निरमाण में में शहाइता कोन करता तारक कार करता है सेंट्रियोस्वम करता है तारक का सेंट्रियोस्वम इनके निर्माण में सायता करता है तो जन्तु कोशिका में तारक का उपस्थित होता है पादप कोशिका में उपस्थित नहीं होता है क्योंकि पादप कोशिका जो है उसमें पादप कोशिका में यूकरियोट्स वाला नहीं आई जणजट य को पाधिक साथ ने इंद कोशिकां हम का में होता है कर सिर्फ देख सकते हैं यह आ है न्यूंटत्र कोशिकां और यह है पाध्प कोशिक को कि पूशिका संदाइक को समझने के लिए हम आप सकतë है को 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 आवरण कोशिका आवरण क्या होता है कोशिका जिल्ली और कोशिका भित्ति होती है कोशिका बित्ति और कोशिका जिल्ली बाहरी भित्ति होती है अंदर जिल्ली होती है बित्ति मतले दिवार और दिवार तो सबसे बाहरी होती है बाहर ही होती है और जिल्ली का मतले समझे करका समझ सकते एक अंडा लेजे उसको तोड़ेए उसमेद सफिद कट्षाइब सफिद कट्षा जिल्का होता है और ख़िल को हटा है तो को सिकर भिती समंझ लेगा चिल्का कंट्षा हो जिब ब्लास्टिक सी पतली सी पर्त और जब उसको हटादेंगे दुनों को तो सफेद रंग को एड मिलेगा उसमें खाने वाला उसको आप कोशिका समझेह ऑप मञद्विय को भीटी को जब काटेंगे तो से जर्दी जो होतीै उसको को आप समझ सकते हैं इस प्रकार से मसमा नहां तक चालता को तोसिका भिति देखे को सिंग रभी क्या होता है यह होता है कोशीका रभी wam कोशिका के अंदर उपस्थित रड़ जीवद्र बोलते हैं अक स्फिप्ति क्या होती है क्या होती है भित्ती क्या होती दिवार क्या होती कठोर होती है तो ये उसलिए यह काम क्यों भी करती है यह को याद करना पड़ेगा कवक में से बनी होती है और वेकरियों को मैं होती है अर्द करते हैं तो यह बान अंदर अंदर होता है और से हो जाता है क्योंकि वह भाफ अंदर चला जाता है उसको अलिद अंदर कैसे जाता है इसका मतलब अर्ढक होता तब तो कोसीका बरथा अर्द पारगम में होती है यह कोछी का जिल्ली जलिंदी सभी प्रकार की को का मैं होती है वह को सिर्फ पादब को सिटा प्रकार में कौक्षी नहीं होती है लेकिन को सिंका जिली सभीं होती है अब उसी करते हैं ये वह की बोल्चिली पर हिलोता है कर दो हरी पर प्रोटीन से मिलकर बना यह प्लाजमा जिली इसका बाहरी से यह जल रागी से यह जल बिरागी होता है आधे यह कोशी का तरह में अनिक संदरता के अंतर को बना है के सहाइटा करती है कैसे करती है चुर्षिका धिली कोशिका भीति और कोशिका जिली यी दोनों अर्ध पारघम में होती हैं अर्ध पारघम में का मतलब कि उसके अंदर से कुछन जा सकती हैं और कुछ जैलोल के से अंदर जाएगा तो इससे अर्धपारगम में होती है दोनों वो इस का जिली भी अर्ध तो समझखेट लेकिन अंदर समाहित उसी को करते हैं जो ठीक ठाक देखने में होती है लेकिन इसी प्रकार से लेकिन लड़कियां क्या होती है लड़कियों कोश का जिली समझ लीजिए और लड़कियां क्या होती है वो भी अर्थपार गम में होती है वो भी डिसाइड लेकिन वो डिसाइड करती है कि कौन जो है कि सलेज सेलेक्ट है होने लायक है कवन अपने पै को इस चैनात्म अर्दफर गम में होती है कि इस इस यह अंत्रिक द्वर्टियं सेफ्ड यह अंत्रिक थी जण रागी और बारी स्थी जलिए जय से आप समझ लेजी आएयए है अर最 hard इसby आप ऐसे समझ लीजिए सम कि एक कोशिके जिलन है कि भाहर से जब जल आयगा तो जल आकर्शित कर लेंगी जल जह ineने पास आएगह जल म rubbish अब जल को आकर्शित खर लेंगी है कि इस लिए बाहरी हिता हुए जल रागी होता यानि कि आकर आप मुझा जल का समर्थन करता है जल को अ पी आकरशित कर लेता है जोही पास आ जल उसके बाद आकर्षित करें अंदर भेजती है और अंदर वाला सिरण विरागी होता है यहां कि नहीं कि डों सिब्सक्राइब शुद्र करता है निसलोर्य प्ष् hoje करता है और अंदर जोहीं जल आता है जल को director अंदर पहुंच जाता है कि यह प्रकार से जल कोषिका के अंदर पहुंच जाता है क्यों क्योंकि बारिस्क्रा जल विरागी होता है आप इतना रखेंकि समझ गए होगे आप इसके बाद कोशिका द्रव माइट्रो कांडे लाइसुसों राइबू समसित्यादी कोशिकां को पस्तित होते हैं उन सभी को देखेंगे पढ़ेंगे अलग-लग क्या होता है माइट्रो कंडे सुत्र कणिका इसके खोज रिचार्ड आल्टमें ने करी थी तुत्र कणिका कालिकर के रखित पेशियों में देखा गया था इससे और को सम कहते हैं सर्कोस्व समभ इसका अन्य नाम है वा यू प्लास्ट कि अ जिसे अल्टमें में ने दिन था विट अल्टमिन अटर प्रकार था फ्लेमिंग ने का था फिला नाम पर है और माइट्रो कांडिया शुत्रकणिका किस ने कहा था था लेकिन इसका नाम किस ने दिया था बेंडा ने बेंड़ प्रकार का आदमी था नाम दे दिया कि यह दोहरी जिल्लीत को सिकांग है तुत्रकणिका दोहरी डवल लेयर से बना होता है भेत्ती नहीं होती सिर्फ जिल्ली ही होती है इसमें आंत्रिक जिल्ली के वलन को क्रिष्टी कहा जाता है क्रिष्टी का नाम है यह क्रिष्टी है यह आंत्रिक वलन है क्रिष्टी क्रिष वरसी सम्भोल चैनल होता ही इसमें स्वेंग का डीनने और रहने होता हालांकि डीनने और रहने समाने प्रिष्णते यह कहर участ Кiddiri केम आत्र की पास भी तो कि माइट्रो कांडिया के पास दोनों है तो नोच कर सकती है और ने प्रोटीन का निर्माद़ कर सकती है तो पूरी तरफ से नहीं लेकिन आधी प्रकार से अब बताया में इसे कोशिका का सकती ग्रीप आवर होते हैं क्योंकि इसी में प्रेपिक रूप में उर्जा मुक्त होती है एटीप की रूप में उर्जा कैसे मुखत होती है और यहीं उर्जा है यानि कि भोजन है जन्तूओं का भोजन ग्लोकोज होता है और यह आक्सीजन है आक्सीजन ही ग्लोकोज जला रहा है और जला कर हो उसके बाद हमें उर्जा मिल्गे रूप में ऊर्ज Memorial aintral का नियुंट काम कहां होता है माइट्र कांड्रिया में होता है इसलिए इसके सक्थिगरी पावर्हाउस कहते हैं तो सुमॐर परिवर्तन से ने करते हैं और पाचन तन्तर यहीं तो है और इसी को पाचन करते यह नहीं कि एसी को गलका जला कर उर्जा दे रही है कर रहा है लवक प्लास्टीड इसकी खोज हैंलने करी थी सिंपर ने दिया था लगा के अ रहा है और शेंपर कारी थी जांटे ने करें थी पाएकल लेकिसी मपसर नहीं थि और सब्द सिम सर ने दिया था खोज हैकल ने करी थी लवकод तीन प्रकार के होते हैं हरित लवकण है क्लोरो प्राशे साइंस में उलगा शुक क podemos क्वरोमो कर दो रंगीन और क्लोर कमदलें हरा होता है और लिको कम अ मतलब होता हाई सफे है साइंस में हालाग वर्थी होता है स्थ हरा रंग से है क्यानि कि इसमें हरा रांग होगा हरा रंग के लिए पारण रूर धुटा क्लॉरोफिल पर ले-फर मतलब पत्ता हर लुटtext । हरे रंग के पत्ते होते हैं किसके कारण पार्ण हरित के कारण क्लोरोफिल के कारण यह वर्ण का मतला रंग देने वाला होता है तो वर्ण का मतला रंग देने वाला तो हरित लवक में कौन होता है परन हरित होता है यानि कि क्लोरोप्लास्ट में कौन होता है क्लोरोफील होता है और तब क्लोरो हरित लवक क्या उनसा रंग देगा हरा रंग देगा शिरी से बात है वर्नी लवक प्रोमप्लास्ट वर्नकार्थ होता है रंग तो वर्नी लवक य हेस Hack जहां भी आप लिवको देखें तो इसका प्लपता सफेद का अतल रंग की किर सफेद का रंग क्या है सब्सक्क्राइब नहीं इसनियों सफेद को सब्सक्राइब को साइञ नहीं होता है यानि कि म einुछ कोई फीगमेंट नहीं होता है कोई रंग नहीं होता इसमें हरीत लावक दोहरी जिल्लीक्त क्रती सिकंग है जुआ होती है मैं युआ के प्रिकास भान् cuando है क्रमरत है ता प्रमरत क्लोरोबधिल होता था आप co2 प्लस जल co2 से प्ल्ड कार्वथे कार्वं डिएक ग्रहन करते हैं और जडों द्वारा जल ग्रहन कर लेते हैं मिठ्टी से और यह प्रICAश की उपस्तिती में जब फिल उनके पास होगा फिल खुद उनके पास होता आ अपर उर्जा मॉक्त होती है इसी को बोलते हैं प्रेकास इसलेशन की क्रिया है तो इसलिए प्रेकास इसलेशन की क्रिया होती है कि पाइजाते हैं जड़े सफेद रंकी अब भूरे रंकी होती है और अभी मैंने बताया कि साइंस में सफेद रंको कि रंग हीन बोला जाता है और रंग हीन कहां होगा और निलवक में आवर नहीं है तो सब्सक्राइब करते हैं अभी ने बताया कि रिक्तिका में भोजन का संग्राण होता है रिक्तिका कहां होता है और रिक्तिका कहां होती है वैसे तो पूरे सरीर में होती है पूरी सभी कोसी कहां में होती है रिक्तिका और कोसी का पूरे सरीर में होती है तो वैसे तो सब्सक्रा भोजन संग्रण का कारे करते हैं यह था लवक प्लास्टिड के रूटीन अभी आए था के रूटीन के रूटीन दर साल के रूटीन गाजन पाए जाता है गाजन नरंगी रंगा होता है तो यह भी नरंगी रंगा होता है आप यहां स्याद कर सकते हैं यह नरंगी रंगा वर् सब्सक्राइब प्रकास का संचे करता है जब क्लोरोफील प्रकास को सब्सक्राइब कर लेता है तो इसको क्लेक्ट करके रखता कौन है यानि कि उसका संचे कौन करता है करता है एक होता है जैन्तोफील अईसे पत्ते हैं जेंटो पर इंत क्लॉरोफील की होता है प्रेकास को हमुषित कर लाथ और मुक्न का यह वंक द्रीश से प्रेकास को भी इससे मारव पितना हहह वह है कर पता है कंद अधा इससे यह नहीं कर पाया है कि पीले रंग करका हूं नहीं तो नहीं परकार के होते हैं एक रोते हैं अबस आप से यह पूछा जा सकता है निमलिकित में से कौन जैंफिल का परकारû नहीं है कि आप संतीन देगा क्यार देगा कंथा जन्तिन जिया जन्तिन लिटीन और एक कोई और देगा तो आपको सेलेक्ट वरना इसके बारे में नहीं पढ़ना है यह क्या होते हैं बस तीनों को आप ध्यान रखेंगे अंत्रप्रद विजाली का इंडबलाज्मी ग्रेटी कुला में क्या होता है इसकी खोच पोटर ने की थी आप जाली लेकर जाएंगे एक बोड़ इतना ज्यादा जाली होगा आपके पास और जाली लेकर सर पर रखके जाएंगे जबी स्टेशन पर तो कोन आएगा कुली आए बताया कि जिस प्रकार से हमारे खरी का अंकाल निर्मा हमारे खरी का हमारे Craft करता है उस कि कों करता आँ cur diff भी जाली का अंदर के भाग है जब फोड़ दो सी इसकीह एकर सब़ैंड है यह एक स्विलिन आपक देख रहे है एक स्याओन आ बऑड है इस नली जो होता है नली के जहारा है तो इदर आपको नली प्रकार कर दिख रहा है यह यह नली प्रकार का दिख रहा है तो को इस नली का जो यह नली जो होता है नली के जो भीतर रिक्त स्थान है इसको लियुमेन कहते हैं किसमें होगा आप से क्वेशन पुझास दैंट पुर्दरी में कि छीकनी में इस जेक नहीं के होती है क्ञाइक देट पास कोई कण्हीं होते हैं इसके पास नहीं होते हैं शीकिनिया और उसके पास यह identsस इसलिएं ईयुक्षि टुपर और श्राइक हो सबकते हैं इसलिए कि अहीं हो जाती है तो युक् 걸 삥 सकते हैं यहाँ पर क्या हता है इक ने लुटेस कोई नहीं सकते हैं एंधुरेंटरी अन्टरप्र प्षकत क्यों है क्योंकि उसके पास राइबोस्म NOT रहते हैं और arrive संस कार्थ प्रोटीन होता है तो यहां पर क्या होता है प्रोटीनका स्नस्लेशन हो सकता है और प्रोटेन से कैज बने होती कशा जो को सिका इक निर्माड में सहयक होती है इसके पास कोई रैबोसम नहीं करती है उसका मतल़ प्रोटेन के नर्माड नहीं करती है तो किसका करेगी और लिपीड का हमने बताया मोजन में सीपील खाते हैं सीपील मतले कार्वोड़ेट प्रोटीन और लिपीड तो प्रोटीन का निर्माण यह करी बचा क्या कार्वोड़ेट और लिपीड बचा तो कार्वोड़ेट और लिपीड यह करती है क्या होते हैं यह के पास होती है अधिक अस्थाई होती है दरसल खुर्दरी के पास क्या होता होते हैं और राइबोसम्स मुख्यूरूप से कहां होते हैं वैसे तो पूरे वैसी काम होते हैं लेकिन मुख्यूरूप से केंद्रक में होते हैं कि एक इस पर भी राइस ब्रेय रवोसम होते हैं तो इसलिए के पास के पास होती है यह विक्श होती है और जब दूर होती है तो कम अस्थाई होती है कि'm you Miss me Alika antibody कने रमाड करती है क्योंकि antibody करने के लिए हम लोग प्रतिराथ नंत्र एक चिप्टर आएगा तो परहेंगे antibody के निर्माण कैसे होता है तोहां पढेंगे कि प्रोटीन से ही एंटीवडी के निर्माड होता है मुख्यृव से तो प्रोटीन किसके पास है फुरदरी के पास है क्योंकि इसके पास तो राइबुसंस के कॉण है तो इसके पास प्रोटीन है तो इसलिए डाबलुबीसी के निर्माड में एंटीवडी में या एंटीवडी क के निर्मार करती है कि चीखनी क्या करती है जाली का ऐसे इंजाइम बनाती जो कि निराविश्क करने के लिए क्योंकि यह जो हता है कि लिपीड और कर्भाइड्रेट इस प्रकार से लेक्टिफाइड होता है यह चीज को भी हम लोग पढ़ेंगे उसी समय इंसुलीन का उतपाधन करती है इंसुलीन करती है इंसुलीन होता है और और करने के लिए नहीं है प्रोटीन चीक नहीं के पास इस प्रकार से दोनों में अंतर आप समा सकते हैं तो राइबोसम्स इसकी खोज पैलाड़े ने की थी लाड़े लेने राइबोसम्स की खोज की थी राइबोसम्स एक कोशी का द्रवी मुक्त रूप से या रफ यार की सता पर पाये जाते हैं अभी लोग यह अर दोब करकार का पणारा रफ यार रफ यार रफ खुरदरी की होती है क्योंकि इसके पार स्कॉनद मुक्राइबोसम्स यहां भी देखने ऊसका और थोटेन निर्म जहां भी देखो इसका मतलब प्रोटीन होता है इसका मतलब आरेने भी प्रोटीन का निर्माण करता है संसलेशन करता है तो तेसे आता इंट राइबो निओक रोटन के वियुक्नेट वित रिपोलता है और στο要प राइबो नियुक्लिक प्रोलते तो राइबो-। साइथ यह पर अक्रता है इसके सायता अर्न रभी दोने Mapर यह प्रोटियन उसकर करता है को कि अविच्छ इसके नाम करता है कि इसके नाम में भी राइबो रैवतई राइबोसंद दो go के होते हैं है एक सेटी होता है और 20 ऐस दो प्रकार के होते हैं geography है कि यह एंड नहीं है यह से अब इस है कि यह एस है प्रोटेन के प्रोटेन के फ्रेक्टरी कियो कहाता है हम क्योंकि राइबबोज होता है प्रोटेrael करता है तो निर्माड़ करता है इसलिए इसे प्रोटें के रहा करता है से भी नियुक्त है आप इसको रोपेद को यहां दीच सकते हैं से कि मैं मैं लासे संथे सक लास अविद्व मुआ जाया दिजिया लास जब होगा डेट बड़ी होगी दुबा दिया जाता है ना नदी में तो इसकी खोश डीडूने की थी कि इसमें भीभिन प्रकार का हाइड्रालोटिक अग्जाइंट पाचअ के इंजाइम हाइड्रोलेटिक अग्जाइम को ही पाचअ के इन्जाइम बोलते हैं कोशिका पर अगर संपुर्ण कोशिका इंजम किसके पास होता है लौ संफ् debido 뽑ल तैंग क्यों कि सभी इसलिए बोलता है कि इसके पास सभी कोशिकायों सभी मुर्थ कोसिकाय कर समाब फो जाते अफ इसक डिक अiaile द्वारा सबस्यातिक ब्लड थे कंसर की समय हो जाता है बार्ड कंसर क्या है कोसी का होज्ट कारा रृद शेकशा नहीं कई स्यंक्टर में क्या होता है को सिकाने ज़्यादा बढ़नी चाहिए यहाइँ वत बढ़नी चाहिए उतनी लुक्त हो अच्छी भात नहीं है लेकिन चलता है लेकिन यहीं कामवाई में हो जाए रत में अ इस रोथ प्लॉडियों में ब्लड क्या होताई यहां हो जाएगा लग जाएगे जय दो हो जाएगा तो मृत्त हो जाएगी इसलिए जब ब्लड कंसर होता है तो लाइसोस्वम की संख्या आधिक हो जाती ताकि तुरंत तुरंत कोशिकाओं को खा जाए यहां कि गला दे हैड्रोलोटिक एंजाइम के द्वारा इसमें लाइसोस्वम में प्रोटी एज राइबो नु राइबो नुकलेज असफेज यह सब एंजाइम किसके पास पाए जाता है लाइसोस्वम के पाश गालजी काई गालजी कंप्लेक्स इसकी खोच कैमिलो गालजी ने क्या था इनके नाम पर ही है तो याद करने कोई बात नहीं है अब भिन ने को सिकांग पदार्थों के गालजी कार्थी होता है परिवहन करना तरसल गालजी पाले उसको बोलता है जो बैल गाड़ी होती थी ने बैलों से चलने वाले गाड़ी तो उसको गालजी बोला जाता था बैलों से चलने वाली जो गाड़ी होती थी पाले अब नहीं होती अभी भी कहीं कहीं होती है तो जी बोला जाता वो क्या करती है एक समान को दूसरे स्तंतिक पहुंचाती है यानिकी पहले जब पहले सिर्फ वहीं हुआ करते थी तो यात्रियों को भी पहुंचाते थी यहने की परिवहन का कार्य करते थी वहीं तो उस वहां से लिया गया है यह परिवहन क्या करता है परिव करते हैं को चुर्ण करते हैं को चुर्ण की निर्माड करते हैं कि ट्रैफिक पुल्स की एक हैं जो कोशी का पदार्थों का यह निर्माड करता है उसे निर्माड करके छोड़ नहीं देता है एक रस्तान से दूसरी रस्तान जहां जरूरुत होते हैं उसकी पहुंचाता भी है तो इसले इसे कोशी का पुलिस भी कहते हैं और यिस आई करता हैonseef का टी आरेंडे आ यह झांगे और सल तीन प्रकार का यह जो क्या होता है है मर्ता मर्ता मतलब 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 मैसेंजर रहने और ट्रांसफार ना इसको एक अस्थान से दूसरी यह अस्थान पकाऊंने ट्रने-ट्रन तो इसलिए करता है तो यह कोशिका और बिभीन नियुट कोशिका पदार्थों को निर्मान जब करना है तो जहां विभीने कोशिका पदार्थों निर्मान अधिक होगा इसका मतलब वहां गाल जी पादप को चिकाव में जब पढ़ेंगे यह मतलब पादप कई चिकेंगे जब जच्छाब कर दो या होता है फट साम मतलब द्वाइब और कर्सा मतलब फेले जिला क्या होता है यह होता है प्रोकॉरेटिक को हमें सबस्क्राइब होते हैं तो हमें हाथ पर कुछ होता नहीं है तो एक जगर तुटली के समान दिख रहा आपको धागे के समान यह बड़ा बाल होता है तो फेले जीला क्या करते हैं प्रोकरियोटिक्स जीओं को प्रोकरियोट्स जीओं को एक अस्थान से दूसरी जगा पहुंचने में सहायता करते हैं वह प्रूसरी बैक्टरिया को मान सकते हैं प्रोकरियोट्स को सिकाओं में उते हैं यह प्रोकरियोट्स में इनकी संख्या नहीं मिलते हैं तो उसलिए यह तरह जो है कि टारा उतारा उतार लाता था अपने लिए ठैए अपने चाने वालों के लिए तारा हटा था ठाहता था हम तारा उतार कर लाएंगे तो नहीं था बोले प्रकार का था के पास ह wsutा हैético को भी भाजन कि में सहायता करना को सिगा विभाजनों करती है जिस प्रकार में यह को टाहिता करता है करता है केंद्र के पास होता है क्योंकि इसका काम सिर्फ कोशिका वाजन नहीं करता है या भी हमने पढ़ा सेलिया और फैलेजिला के निर्माण में भाग लेता है तो मुख्यकार इसका दो है यह सिर्फ जन्तु कोशिकाओं में मिलता है जन्तु कोशिकाओं में मिलता है क्योंकि सिल्या और फैलेजिला यह इसका निर्माण इसका निर्माण टिवलिन प्रोटेन लिकाओं से होता है क्यों होता है क्योंकि पक्षावा और फैलेजिला का भी निर्माण इसी से होता है अभी हम लोग ने दिखा आप यह देख सकते इसको कि आपका जान जो होता है जान जो है क्या करती है रिक्तिका आपका पैकेट शेल करती है तो रिक्तिका के कोज किस ने करी थी जानी ने में इसके खुछ करी थी कि इसेग मिरुट होता है थे खाली जगा थे ешьसिका में वहा रिरुद भाग जहाँ पर भोजन संचे ने होता है उसे को में डिट भूलते है वेक्ट इसमेटेनavor अवह थblowing पैसे एक जिसट अ help और फैसे रखते हैं यहां पर यह क्यों Sound क्योंकि क्यों भोजन का संचय चता तकि कोषिकांगों और संख्याम की जरत पड़य। हम ha Sh Bryan thank Phantom g festive लेकिन को से पॉज़ुकॉद ये यहां पर संकरण पादब को भी चले इकार की उते हैं कि जो छोटी एकार की होती संख्या में अधिक होती है और जो बड़े एकार की होती संख्या में कम होती है पीछे भी स्लाइड में इसको अभी दिखायते हैं आपको यहां भोजन का संचे होता है अभी हमने बता है भोजन का संचे किस रूप में होता है हम भोजन में मुख बोलता है इसी को पाचन बोलते हैं तो भोजन का संचय किस रूप में होगा जन्तूं में ग्लाइकोजन के रूप में जन्त हम लोग क्या पीते हैं ग्लुकोज पीते हैं तो ग्लुकोज यानि कि जन्तों में ग्लाइकोजन की रूप में सरवाधिक कहां होगा यक्रित में वैसे कोशिका पूरे सरीर कोशिका सही मिलकर बनी है तो पूरे सरीर में होगा संचय लेकिन सबसे अधिक कहां होगा यक्र लेकर जाना पड़ेगा तरवाधिक होता है जडो में होता है if bacteria से बना होता है और काईटीन की रूप में संचा होता है कुकि उनके पास पुछ होता नहीं वे उनके अलएक और ने फंद या में प्रोकरियोट्स प्रेकार के होता है तो भाव होता है केंद्रक नूट्लियस है इसकी खोज राबर्ट ट्राउनने करी थी सबसे बड़ा करकोशिपा का सबसे बड़ा आंग गरंडर कोट मैंत्रं कोचिका उपनल प्रेह इसे प्रेव से बोलते हैं हमारे सरीन में जूमिक HR होती है सब नियंत्रन मस्तिक स्क不र करता है करता है नर्वस सिस्टम पढ़ाएंगी को तो वहीं करता है करता है क哦 करता है केंदा को को सिक अंदिमाग भीणक करता है केंद्रक हो थी इसे मानेट brushed कंद्रक होता है किंद्रक लगभग देकर आपको समझाया था लेकिन आरबी सी इसके कुछ हपवाद में समाने समाने नियम में गोलाका राफवान राकार एक ही होगी किंद्रक लेकिन इसके कुछ अफवाद में जैसे RBC we can work होता ही नहीं है तो यह अफवाद हो गया WBC होता है लेकिन कई लोब होता है है अस्थी मज्या की कोसिकाओं में दरशनी हम लोग अस्थी मज्या की कोसिकाओं होती है तो रहुरक होोती है वहां एक से अधिक केंद्रक ये तीन को टोर सब्सक्राइब करें यह होता है और प्रोटीन ही होता है तो इसका आर्थ प्रोटीन ही होता है तो इसका आर्थ क्या होगा के पास अपना जीन होता है तो इन्सक्राइण क्या होता है तो इन डर्भ में अपने तनतु पाय जाते हैं आप धागी ले लीजिए बहुत सारे धागे और इसको ऐसे रेंडेम लेपेट दीजिये अच्छे साणेशनेक ना है रेंडेम लेपेट दीजिये ताकि एक दूसरे में उलस जाए और जब एक दूसरी म Bach इस प्रकार आपको इस प्रकार से दिखाई देगा इस प्रकार से जो दिखाई देगा धागा उसी को बोलते हैं Cromatin Tantu कि ए और मेंतिन तंतो है जो जो धागे के समान उल्जे हुए होते हैं यहीं कोशिका जब कोशिका का विभाजन होता है कोशिका वाजित होती है तो यहीं गुर्सुत्र की रुप में दिखाई देने लगते हैं और जोड़ी में आ जाते हैं गुर्सुत्र ऐसा होता है कि यह जोडियों आूगा यही कुरुमेंटेंटेंट थागए किसमानजु कर्मेंटेंट न्थू यहाई जोडी में आ जाते हैं गुड़ सुत्र किरुप में दिखाए देने लगते हैं है कि फुर्सुत्र करें इसके कोज हाफमेंस्टर सब्सार्इब है यह उत्यार मिश्चर हाप था जोडी में सह करते हैं और हाफ यह था मतला आदा आदमी था तो सोच रहा था कि हम भी जोड़े हो जाएं तो इसने जोड़ा वाले याने कि खोज कर थी मिश्टर हाप ने यह गुटशू तर आपको हमेशा दिखाई नहीं दे लिऑ जब कोसिका विभाजन होगा उसी समय दिखाई देते पाहले क्या होते हैं प्रosphया 6GS कर दिखाई देख सकतें कि अहां के दिखाई देख सकते हैं ने क्रॉमेटिन तंतूं से केंद्रिका निउकलियस जूड़ी रहती है यह केंद्रिका यह केंद्रक है और यह केंद्रिका है क्रॉमेटिक तंतूं पर ही क्रॉमेटिक तंतूं पर ही केंद्रीका उपस्थित होती है कि को यह केंद्रिका है है का एक इंद्रिकाय केंद्र रख नहीं है के पूरा केंद्रक Byzक। और इससे बड़ा है युलिओ करुए आप तो कोषिक आंदर इक हम्हें रख और केंद्र के ऑष हैं अगें जाधी कि अधिया कि आरने के निर्मान में सायता करती किन करती है यह वह सकते मेर निर्माण के निर्मान न्युक्लिक एचिड तो डी आकसी राइबोज न्युक्लिक एचिड यह क्या है दोने मैं अंतर देखते हैं देने का माडल वाट्सन देख ने देख रहागा वाट्सन एंक्रिक दो लोग है धरसल द्यून द्वी कुंडलिसन रचना है यह आप देख सकते हैं यहां पर यह है एक इस तरह से आया है और एक इस तरह से आया है दोने मिल गए है तो DNA के है दुई कुंडलिशन रचना है और यह आरेने है आरेने सिर्फ एक कुंडलिशन रचना है तो DNA और RNA है सिर्फ एक कुंडलिशन रचना पारेने कि इसकी खोड फेडरिक माईजर ने करी थे एक लोगों करे ते पर गडिनों ने की सब्सक्राइक होदा यह ने का मुख्य रूप से केंद्र के पास होता है है हमने बताया कि DNA और RNA कहाँ होता है गेंड में होता है यह इसके पास बकुछ का और के पास यह ळिन के अंड़र के पाकर विंसे के पास इना होता है एंड्रों के पास होता होता है एडैनीन थाइमेन साइटोसीन ग्वाइन का फूल फारम है और आर्न्य की स्ट्रक्चर में हार भी अड़ोजन बंड बंड होता है डबल बंड यू और सी ट्रीपल बंड जी होता है को सी 3000 बान्ट जी दोनों में होता है से चाहिँ का मतला साइटीन साइट्रसीन और जी मतला गवाईने लेकिन ए-न्ने ami आप बताएंगे थायमिन की जगह पर यूरेसील आ जाता है ने किसन रचना तीन प्रकार के पदार्थों से होती है और आरेने किसन रचना तीन प्रकार की होती है दोनों में अंतर ध्यान देंगे दिन ने तीन प्रकार के पदार्थों से मिलकर बना है और आरेने तीन प्रकार का होता है कि एक होता है नाइट्रोजनी शार होता है यहीं चीज़ होता है सरक्रा में पेंटोश चुगर होता है पांच कारबन वाली सरक्रा होती है कितनी होती पांच तो सरक्रा पांच कारबन वाली होती है जो इस बात दयान देखेंगे तरकरा में कितने पर सरकरा है 5 कर बनवाली और किस कार्बन होती है दूसरे कारबन पर और फासपॉर फासपॉरिक आमल ले फासपॉरिक आमल है इसे बोलते हैं फासपॉरिक आमल मैं है यह और यह बताया धियन्य के पास जीन होता है और और जीन नहीं मात्ता-पिता का लक्षण को पीड्य में अगली पीडी मिलेकर जाता है तो डीनने के मुख्यकारवांसागति करना है का रहने के सन्दाचन तीन प्रकार कई होती है ने तीन प्रकार का होता है मारता याद कर लेंगे मारता यह मतलब मार्न ने आर्न ती आरेने आरेने तीन प्रकार का होता है मरता एन यानिकी एम आरेने आर आरने टी आरने एम फार मेसेंजर मेसेंजर आरने आर फार राइबोसोमल राइबोसोमल आरने और टी फार ट्रांसफर ट्रांसफर आरने मेसेंजर आरने क्या करता है जब प्रोटीन की कमी हो जाती है में मेसेज देता है किसको ममख राइबो तक लेकर कौन जाएगा ट्रना लेकर जाएगा अर ने का मुख्य क्या है प्रोटेन का संस्लेस्टन करना क्योंकि आरे ने का मतलब ही होता है राइबोज यह डिन्न और और अरे इन्न जुक्त कमाडल देख सकते हैं अप गुड़ करी इसकता के वहाँ होते हैं इस पर जीन लगे होते हैं यह भूत वाले जीन नहीं है जोची न लागते हैं यह लक्षणों का पीडीतिर पीड़ी ने कारे करते हैं जिन पाय जाते हैं जो कि एक जीन सिर्फ एक ही लक्षण को पैत्रिक में लेकर जाता है यानी कि माता पीता कि लक्षण को पैत्रिक संतानों में लेकर जाता है जीन लेकर जाता है और एक जीन सिर्फ एक ही लक्षण को लेकर जाता आधिक लेकर नहीं जा सकता है इसलिए जीन्स ज्यादे होते हैं लाकों का संस्खिय में होते हैं गुड-शु ब्रो्म, व्मक टों प्रकार का होता है पुल नगी बाक। सुत्र एक होता है अलोसम्स लिंग गुडशुत्र है काई गुडशुत्र मतलब जिससे काया मतलब होता है शरीर जिससे पूरा शरीर का निर्माण हुआ होता है काया,, और लएकाब करने भा करने भाण होता है इस प्रकार से एक्टसम्स और अलो शंस कायbaby सूर अर Suppose मेल और मैं समान होता है कान एक्टकस मतलब कोईक्ठे स्परीर पाथ होता है मैल और फिम दोनों अलग होता है मेल में एकस वाई से डिनोट करते हैं इसको और फिमेल में एकस से डिनोट करते हैं और मेल में एकस वाई से डिनोट करते हैं मेल में एकस और वाई दोनों अलग लगाना इसे बिसम बोलेंगे बिसम युगम की युगम की क्यों युगम का मतलब होता है जोड़ा पार हमने बता है घृट इसके कुरह में इसलिए कि खोज आप मिन्स्टर ने गरी तहीं थी तो बिसम्योग्म की मेल क्या होता बिसम्योग्मश की होता है क्योंकि एक 20 होता एक वाइप OSTहory हमारने दोनों एक्स होता है तो समय को बोलते हैं के लिंग निर्धारण के लिए कर wanna उध्तरदाई है विंगों सेख्ष ही है एप सकता também के लेकी एक है कि सrüßक्ष्य में ने प्वर्क पड़ता है कि यह उधना करता है करता है नहीं बोल सकता है क्योंकि विंगों करताह थो समयों कई कर नो ता मेल होता है नहीं होता है लेकिन फोक्छियों में इमादा होती दहीं है लिंगी दारण किसके द्वारा होता है तो जैसे मनुष्य मैं प्रंतो शरीष courts और पक्छ uniquely यहीं आ गया सैरीष और पक्छी रेप्टाइल सरीष में कर चलने नर नहीं होता हमारे में क्या होता है मेल होता है नर होता है लेकिन इसलिए यहां पर लिंग निर्धान करेगा मादा करेगी लिंग निर्धान करता है और यहां मादा निर्धान करेगी कि यह आप देख सकते हैं गुर्षुत्र और डिन ने को देख सकते हैं इसे लिफ दोनों जो लीफ हैं आपको कि यह गुर्षुत्र यह हो गया और एक गुर्षुत्र यह हो गया कि यह हमने बताया गुर्षुत्र जोड़ी में हमें ऐसा होते हैं इसलिए इसके ख़ुछ फोड़ी में नहीं होता है यहां से जूड़ते हैं यह दोनों जोड़ी में होते हैं अंत No Ṭ armour मियर बोलते हैं रहे हैं तो सेंट्रों यार की और आधर इसे थोड़ी सी दूरे होता तो यह यहां होना केंद्र की बोलेंगे यानिकि मद्ध से थोड़ा सहट कर लोग्ण लोग एक बहुत हिए किंद्र कर आघर केंद्रकी अगर मतलठ करकें कि यहां यहां पर यहां में सेन्टर में हो यहां यहां एक साइड पर है विल्कूल किनारे पर है तो इस से क्या बोलेंगे है अगरी केंदर की और जाए बिल्ऴ किनारे तो ख़ड़ा ख़ जाए इस पुल्हें डाम की नाफ जो या टुप और केंदर की इस ऍेथी प्रकार से इस प्रकार से स्टान कर चार practice से घुर तेस पता सकते हैं म० 210 म० 2017 की अगरिकेंदर की उप अगरिकेंदर की की चार परकार से को हुआ कि वह बले वाजन नेक्श्ट है शेल प्रकार का होता है ये ख़ता ये सम्सुत्री वह अर्थ शुत्री वाजन मियोसिस संसुत्री सुत्री मतलब गुण्शुत्र और सम मतलब बराबर जहां पर गुण्शुत्रों की संख्या बराबर हो और शुत्री सुत्री मतलब गुण्शुत्र और अधा जहां पर गुण्शुत्रों के संख्या आधा हो जाए तो बदाबर सम मतलब बराबर और मेल फीम्ल दोन हम बराबर को नहीं होता है मतलब को नहीं होते हैं तो इसका मतलब सम्सुत्री वाजन किसमें होगा अधर खरोकलो समस्काश्य खोने वहां होगा हर्दशंस्प्रेंग worked in person होता है है। कि अर्थ्षुत्र के द्सक्राइब का होता है यानिकी निद्डर रिंग्स में होता है सुत्र वार न में क्या होता है एक कोसी का बरावर के दो कोसिकाओं में विभाजित हो जाती है और गुळ Ne जितने गुळ सुत्र होंगे उतने गुळ सुत्र इसमें भी होंगे यानि एक कोसी का पोटहज़ वें नहीं कोशी काउं में भी भाजित हो जाती है है अर्दी किया होटा लेकिन इसमें करी संध्य समान रहती है अर्दी सुत्र में क्या होता है इसमें एक बारी चार कोसिकाउं में 40 गहराज है प्रॉन करilian कि इसमें घृत्म लीन हो जाती है है ये किया इshift में क्या होगा अएक नहीं सब्सक्राइब को सिंट्रों के संख्याय और तुरी में आप सुद्र को संख्याας आधी व हो समसुत्री में क्या होगा समान रहेगी समसुत्री में एक कोशी कि दो कोशी का उबटेंगी और अर्द सुत्री में एक कोशी का, चार कोशी का वंबटेगी, इतना आप लोग याद करेंगे, कोशी का चिप्टर खतम हुआ, नेक्स्ट एप्चोड में देखेंगे नेक्स्ट चिप्टर को, अभी के लिए इतना है, अगर वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सस्क्र करें, बहुत बढ़ दन्यवाद,